कॉंग्रेस पार्टी में 24 साल के लंबे अंतराल के बाद गांधी परिवारत से बाहर का कोई वेक्ति नया ध्यक्ष बना है। कॉंग्रेस अध्यक्षपद के चुनाओं में मलिकारजुन खडगे ने शांदार जीत हासिल की है। मलिकार जुन खड़गे के पार्टी का अध्यक्ष बनने के बाद कॉंग्रेस नेताओं ने खुशी जाहिर करते हुए पार्टी को आगे बढ़ाने की बात कही है। कॉंग्रेस राष्ट्री अध्यक्ष पत के चुनाओं में खड़गे को 7897 वोट मिले हैं। वहीं शची थरूर को सिर्फ 1072 के करीब ही वोट मिले हैं। करीब 616 वोट खारिज हुए हैं। शची थरूर ने ट्विट कर खड़गे के कॉंग्रेस अध्यक्ष बनने को सम्मान की बात बताया है। वहीं गांधी परिवार के करीबी खड़गे के अध्यक्ष बनने पर कॉंग्रेस में खुशी का महौल है। मतविदेश कॉंग्रेस प्रवक्ता के के मिश्रा ने खड़गे को बधाई देते हुए कहा कि राश्ट्री अध्यक्ष के नेत्वत में हम सब पार्टी को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। वहीं कॉंग्रेस प्रवक्ता भूपेंग गुपता ने कहा कि बीजेपी में लोगतांतिक तरीके से चुनाओं नहीं होते हैं। कॉंग्रेस में खड़गे ने चुनाओं लड़कर जीता है। कॉंग्रेस पार्शाथ गुड़ू चौहान ने खड़गे के राष्टी अध्यक्ष बनने पर कहा कि कॉंग्रेस में हमेशा लोगतंत्र रहा है। सभी कॉंग्रेस कारकरता उनके नित्वत में पार्टी को आगे बढ़ाएंगे। पहली बात तो ये फक्र का विशा है हमारे लिए कि लोगतंत्रिक धंग से कॉंग्रेस पार्टी में चुना हुए है। और इस निर्वाचन ने उन ताकतों को करारा जवाब दिया है जो खुद थौपे हुए अध्यक्षों के माध्यम से हमारे आंत्रिक लोगतंत्र पर उन्लियां उठाते थे। पचास सालों बाद बाबू जग्जिवन राम जी के पश्चात एक दलित नेता के रूप में हमें एक नई सोगात अधनी मलिकार जुन खर्गे साब के रूप में मिली है। और मैं दावे से कहता हूँ कि उनके नेत्रवत में हम लोग सामप्रदाइक ताकतों को मुह तोड़ जाब देंगे। जनता पार्टी में साहस हो तो चुनाव कराए। भारती जनता पार्टी 1980 में पैदा हुई थी। जैपरकास नाराहिन जी के साथ धोका करके उनकी पीट में चुरा गोब के और जो है इन्होंने सरकार गिरा दी थी जनता पार्टी की अब उसके बाद से आज तक कोई इनका चुनाव हुआ हो तो बताएंगे और अभी कप कराएंगे चुनाव इसकी घोशना करें यहां तो एक्स्टेंशन पर पार्टी चल रही है दो आर्मी नर्देश रिकरते हैं तीसरा आर्मी बेढ़ जाता है और यह पहला चुनाव नहीं है कि तिहास में जब-जब का मरेस्पारटी के चुनाव होते हैं का अंगे पार्टी का चुनाव पूरे विश्व में चर्चत होता है यह हमारी लोगतंत के प्रती कटिवर्द देता है हमारा संकल्ब है और जिसकी पूरा विश्व सराय ना करता है कभी भारती जन्ता पारिटी के किसी इलेक्षन की दुनिया के मीडिया में चर्चा हुई हो तो आप बता दें निश्ची रूप से कांग्रेज जो है ऐसी पारिटी है जो आजादी की लड़ाई मतलब हिंदुस्तान का आजाद होने के पहले से लगातार संगस करती आई और हिंदुस्तान को आजाद कराया सोनी गांदी रहुल गांदी जो बंसा थी कि कांग्रेश पार्टी में लोकतन पहले भी था आज भी है उसका परिणाम बाकाई यह हुआ कि मल्लेकार जो खड़गे जी जो है सब ने अपने मतातिकार का पिरोग किया और चुनकर वो मल्लेकार जो खड़गे जी आए निश्रूप से हम कारेश जनों के लिए हम सब सुपान देते हैं वो द्रीगाई हूँ आगे बढ़ें आप देख रहे हैं दखल नियूट